हेलो फ्रेंड्स, तो दोस्तों आज IREDA हम कह सकते हैं फिर रिकवर किया और सर्किट मारा है। पाँच परसेंट स्टॉक ने सर्किट लगाया। कल हम कह सकते हैं गिरावट देखने को मिली थी क्योंकि कल एक खराब खबर निकल कर आई थी जिसमें खबर के अकॉर्डिंग एनएसई ने दोस्तों इनको बाहर किया है मेजर इंडाइसिस से, मतलब जो मेजर इंडाइसिस होती है जिसमें इनफ्लो आता है, पैसा आता है निवेशकों का, फॉरेन इन्वेस्टर्स हो गए, म्यूचुअल फंड्स हो गए। तो क्योंकि दोस्तों ये कुछ नॉर्म पूरे नहीं कर रहे थे और नॉर्म को वायलेट किया गया था तो इनको कल बाहर निकाल दिया गया था, जिसके कारण कल गिरावट हमको देखने को मिली। बट आपको मैंने ये कहा था कि ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो बहुत बड़ी गिरावट यहाँ पर नहीं हुई, तो ये भी एक साइन था। बट आज हम कह सकते हैं रिकवरी देखने को मिली और रिकवरी अच्छी थी, जिसमें सर्किट जैसे मैंने कहा स्टॉक ने आज हिट कर दिया। अब दोस्तों कंपनी ने एक और बड़ी खबर निकाली है जिसके कारण हम कह सकते हैं यहाँ पर स्टॉक के ऊपर उसका रिफ्लेक्शन हो सकता है, कल भी देखने को मिले। तो खबर क्या है सबसे हमको ये समझना पड़ेगा। तो दोस्तों कंपनी की आज बोर्ड मीट थी और बोर्ड मीट में क्या खबर निकल कर आई है, तो देखिए कंपनी ने साफ साफ बताया है, this is to inform that the board meeting of Indian Renewable Energy Development Agency that is IREDA held on Thursday to consider the matter with respect to borrowing program up to 24,000 crore, 24,200 crore for FY 24-25. तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों कि company basically F Y twenty four, मतलब F Y twenty four twenty five के अंदर कुल मिलाकर चौबीस हज़ार दो सौ करोड़ रुपए यहाँ पर बोरो करती हुई नजर आएगी। बोरो कहाँ पे होगा? बोरो होगा दोस्तों इसमें फंड रेजिंग हो सकता है through issuance of bonds, term loans, commercial paper etcetera from domestic and international market. तो लगातार दोस्तों हम देख सकते हैं पहले भी दोस्तों कंपनी ने बॉन्ड्स के जरिए पैसे रेस करे हैं और अब फिर दोस्तों कंपनी ने कहा है कि 2024-25 के अंदर कंपनी ने कहा है कि 24,200 करोड़ रुपए दोस्तों कंपनी यहाँ पर बोरो करेगी, रेज नहीं करेगी, बोरो करेगी। इस बात का ध्यान रखिएगा जो कंपनी ने दिया है with respect to borrowing programme, right. तो बोरो करने वाली दोस्तों कंपनी किस को कितने 24,200 crore for F Y twenty four twenty five. तो ये खबर निकल कर जरूर आई है। मतलब बेसिकली कंपनी ने अपना प्लान बता दिया है कि कंपनी क्या करने वाली है, ये बेसिकली हमको पता चल गया है फॉर कौन से ईयर, जो अपकमिंग मतलब फाइनेंशियल ईयर है, because आपको पता ही है थर्टी फर्स्ट मार्च नियर है तो नया फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होने वाला है। और उस पूरे सर पूरे यहाँ पर कह सकते हैं प्लान के अकॉर्डिंग करीबन 2024-25 के अंदर कंपनी 24,200 करोड़ रुपए रेस करेगी, बोरो करेगी, रेज नहीं करेगी। ओवरऑल अगर आप पिछले एक महीने में देखेंगे तो दोस्तों IREDA का जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा नेगेटिव हमको देखने को मिलता है। बट मैंने कल भी बताया था आपको कि एक सपोर्ट हमको ज़रूर देखने को मिलता है। सपोर्ट क्या है? सपोर्ट ये है कि करीबन एक सौ बीस रुपये के नीचे नहीं जाता है, तो हम ये मान सकते हैं कि एक सौ बीस रुपये, एक सौ पच्चीस रुपये के आसपास इसका एक सपोर्ट क्रिएट है, राइट। वो इंपॉर्टेंट लेवल है, because ये बात ध्यान रखिएगा कि वो लेवल अगर टूटा तो फिर यहाँ पर गिरावट हमको हावी होती हुई नजर आ सकती है। फिर हो सकता है कि शेयर सौ रुपये के पास भी चले जाए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बट अब देखते हैं होता क्या है, क्या यहाँ से रिकवरी देखने को मिलती है, बिकॉज नो डाउट देखिए आज बाजार का सेंटीमेंट थोड़ा सा चेंज हुआ है, बट ये बाजार अपनी जो तेज़ी है उसको कितना कंटिन्यू रख पाएगा ये अपने आप में क्वेश्चन है। तो लेट्स सी होता क्या है।
अगला स्टॉक एक और सरकारी कंपनी जिसका नाम है Bharat dynamics limited BDL। तो दोस्तों आज इनकी बोर्ड मीट थी और बोर्ड मीट का रिजल्ट आ चुका है। वैसे शेयर आज ढाई परसेंट तेजी में था और पिछले छः महीने में बीडीएल ने ऑलमोस्ट पैंसठ परसेंट और पिछले एक साल में रिटर्न्स अगर आप देखेंगे तो close to ninety, eighty one percent के आसपास के रिटर्न कंपनी ने यहाँ पर डिलीवर करे हैं। तो अच्छे रिटर्न्स बीडीएल ने डिलीवर करे अपने इन्वेस्टर्स को। और अब एक और पॉजिटिव न्यूज़ लेकर आए अपने शेयर होल्डर्स के लिए। तो खबर क्या है? खबर ये है दोस्तों कि कंपनी ने एट रुपीज़ एटी फाइव पैसे पर इक्विटी शेयर का dividend अनाउंस कर दिया है। जी हाँ, कंपनी ने आठ रुपये पिचासी पैसे पर इक्विटी शेयर का dividend जो है वो अपने शेयर होल्डर्स के लिए अनाउंस कर दिया है। ये तो एक बात हुई कि यहाँ पर आपको एट रुपीज़ एटी फाइव पैसे का dividend मिलेगा और कंपनी ने इसके लिए डेट रखी है सेकंड ऑफ अप्रैल 2024। याद रखिएगा रिकॉर्ड डेट जो है वो ये होने वाली है और कंपनी ने कहा है कि एटीन ऑफ अप्रैल तक पेमेंट पूरा कर दिया जाएगा। दूसरी जो बड़ी बात है जो कंपनी ने यहाँ पर अनाउंस किया है वो है दोस्तों stock split. जी हाँ, कंपनी stock split करने वाली है। इसका मतलब ये है कि कंपनी ने अनाउंस किया है कि वो वन इस टू टू का stock split करेंगे। इसका मतलब क्या है कि हर एक इक्विटी शेयर के लिए जिसकी फेस वैल्यू 10 है वो अब स्प्लिट हो जाएगा दो इक्विटी शेयर में with a face value of rupees five. यानी जो आपके पास एक शेयर है वो दो में कन्वर्ट आपको होता हुआ देखने को मिलेगा, मतलब वन प्लस वन। इस बात का ध्यान रखना है क्योंकि उसके दो टुकड़े आपको होते हुए देखने को मिलेंगे। जिसकी फेस वैल्यू आज दस रुपये की है वो फेस वैल्यू की रुपये हो जाएगी पाँच। तो इसका मतलब क्या है कि जो आपके पास एक शेयर है वो बेसिकली कन्वर्ट हो जाएंगे दो पार्ट्स में। इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो कंपनी ने dividend भी दिया है प्लस stock split का भी अनाउंसमेंट किया है। अब क्यों करती है देखिए company stock split? No doubt देखिए कंपनी अपने एग्जिस्टिंग नंबर ऑफ शेयर्स को बढ़ाने के लिए ये कंपनी करती है, वॉल्यूम इंक्रीज करने के लिए, पार्टिसिपेशन बढ़े, स्टॉक की प्राइस जब थोड़ी सी ऊपर हो जाती है तो पार्टिसिपेशन कम हो जाता है, तो पार्टिसिपेशन को इंक्रीज करने के लिए भी ये काम किया जाता है। एंड नो डाउट देखिए इसको पॉजिटिव ही माना जाता है because corporate action जो लिए जाते हैं उसको बाजार पॉजिटिव ही लेता है। तो कल बिल्कुल आपको यहाँ पर बीडीएल एक्शन में देखने को मिलेगा। और नो डाउट देखिए पूरा एज ए स्पेस अगर आप देखा जाए तो पूरा जो ये स्पेस है डिफेंस का वो काफ़ी बढ़िया कर रहा है और आप लगातार देखेंगे तो बीडीएल में एक अपमूव देखने को मिल ही रहा है, तो और कल अच्छा अपमूव नज़र आ सकता है। नेक्स्ट is Tata chemicals, करीबन चार रुपये सत्तर पैसे दोस्तों आज शेयर चलता हुआ नजर आया। आप देख देख सकते हैं आज बाजार कितना बढ़िया था, बट स्टॉक ने अपने सारे गेन्स को गिव अप कर दिया। अब हो सकता था देखिए यहाँ पे बाजार को पता था कि कुछ खबर निकल कर आने वाली है और जो खबर आई है वो ये है कि दोस्तों इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने टाटा केमिकल के ऊपर 103 करोड़ की पेनल्टी लगाई है। जी हाँ, ये जो पेनल्टी है वो टाटा केमिकल्स के ऊपर लगाई गई है। ये जो ऑर्डर है ये इनको रिसीव हुआ है from national faceless assessment year income tax department और पेनल्टी लगाई गई है करीबन 103 करोड़ की। uh, इस पे दोस्तों कंपनी का कहना है कि कंपनी डेफिनेटली इसके ऊपर अपील करेगी। ये साफ देखिए कंपनी ने साफ साफ कहा है कि Tata chemical said it's is planning to appeal against the order before the national faceless appeal appellate authorities. ये दोस्तों कंपनी ने साफ साफ कहा है और कंपनी एक्सपेक्ट करती है कि इसका जो भी रिजल्ट है वो कंपनी के हक में आता हुआ देखने को मिलेगा। बट ज़रूर देखिए ऐसा देखा जाए तो इसका बहुत बड़ा असर नहीं पड़ेगा, सौ करोड़ बहुत बड़ी बात नहीं होती है, बट ज़रूर देखिए कंपनी के ऊपर पेनल्टी लगी है, ये इंपॉर्टेंट बात है।
अगला शेयर एक और सरकारी company State Bank of India, करीबन आज छः रुपये पचपन पैसे बढ़ा। देखा जाए तो कुछ खास बड़ी तेज़ी नहीं हुई है, पर पिछले एक महीने में इसकी पिटाई भी ठीक ठाक हुई है, तीन परसेंट ज़्यादा शेयर गिरा है। आज एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई है, because आप सबको पता ही है, आज कंपनी को अपना डिस्क्लोजर करना था बेसिकली इलेक्ट्रोल बॉन्ड को लेकर, ये आपको पता ही होगा। और जो आज खबर आई उसके अकॉर्डिंग एसबीआई ने सारा जो डेटा है वो बेसिकली ईसीआई यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को सौंप दिया है। और ये दोस्तों कंपनी ने एफिडेविट फाइल किया है। किसने फाइल किया है? कंपनी के चेयरमैन ने ये एफिडेविट फाइल किया है। ये बात ध्यान रखिएगा, एसबीआई को कहा गया था और स्पेसिफिकली देखिए डायरेक्शन दिए गए थे सीजीआई के द्वारा यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा कि आप जो एफिडेविट है वो फाइल करेंगे कौन? ये फाइल करेंगे कंपनी के चेयरमैन। और ये दोस्तों आज उनकी तरफ फाइल किया गया, साफ साफ खबर निकल कर आ चुकी है। आज डेट थी थर्सडे और कहा गया था कि अब आपको सारा जो डिटेल है वो देनी पड़ेगी, because पहले कंपनी कह रही थी कि थोड़ी थोड़ी डिटेल्स करके दे रही थी। और सुप्रीम कोर्ट ने फिर इसका संज्ञान लेते हुए साफ साफ कहा कि आपको जो कहा गया है सारा इन्फॉर्मेशन देना, ऑल मीन्स ऑल। और आज दोस्तों सारा डेटा जो है वो दे दिया गया है। अब वो इलेक्शन कमीशन अपने वेबसाइट पे अपलोड भी करता हुआ नजर आएगा। अब वो कब तक करेगा वो अलग बात है, बट the thing is कि यहाँ पर एसबीआई ने एफिडेविट फाइल कर दिया है। एफिडेविट पे उतना जोर क्यों दे रहा हूँ मैं, because ये बात ध्यान रखिएगा, एफिडेविट का मतलब ये है कि अब एसबीआई के पास इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, मतलब जितनी इंफॉर्मेशन थी उन्होंने वो प्रोवाइड कर दी है। क्योंकि एफिडेविट फाइल करने का मतलब ये है कि आप पूरा ये कंप्लायंस कर रहे हैं कि हमने जो भी था वो दे दिया है। अगर इसके बाद कुछ भी निकलता है तो इसका मतलब ये है कि आपने गलत एफिडेविट फाइल किया है और फिर सुप्रीम कोर्ट कड़ा एक्शन भी ले लेती है। तो बेसिकली ये कहने का मतलब है कि एसबीआई ने अब जो कहा है कि पूरा फाइल कर दिया, इसका मतलब पूरा फाइल कर दिया गया है। तो let's see आगे होता क्या है, क्योंकि जो आ, उसके बाद अब इन्फॉर्मेशन निकल कर आएगी वो और इंटरेस्टिंग हो सकती है, because जो यूनिक नंबर की हम बात कर रहे थे वो बेसिकली एसबीआई ने दे दिया है। अब DEEPAK nitrite पे बात करते हैं। आप देखेंगे आज करीबन 2.37% बढ़ा, लेकिन एकदम से यहाँ पर तेज़ी जो है वो हमको आती हुई नजर आई। ऐसा क्या हुआ? देखिए एक बहुत अच्छी खबर निकल कर आई है DEEPAK nitrite के लिए। खबर के मुताबिक कंपनी ने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है। जी हाँ, कंपनी ने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है जिसका नाम है बेंजो ट्राईफ्लोराइड यानी बीटीएफ। इसको दोस्तों कंपनी ने यहाँ पर लॉन्च किया है और ये लॉन्च आज ही किया गया है। कैटेगरी केमिकल है और यहाँ पर कंपनी ने डोमेस्टिकली इसको लॉन्च किया है और जो प्रोडक्ट है वो इंडिया में लॉन्च होता हुआ नजर आ चुका है। इंपॉर्टेंट खबर दोस्तों कंपनी ने दी है। एक और बात दोस्तों कंपनी ने भी बताई है कि ये डीसीटीएल के द्वारा ऑपरेशन जो है वो कमेंस हो चुके हैं, यानी स्टार्ट हो चुके हैं। जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है इनकी सनाकरदा के अंदर नियर दहे नियर वडोदरा इन गुजरात। सो यहाँ पर कंपनी ने अपने जो प्लांट है उसके अंदर स्टार्ट कर दिया है। स्पेशलिटी सॉल्ट्स जो है वो यूज़ करेगी, मतलब कंपनी ने प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया है for niche application in chemicals and petrochemicals. तो नो डाउट एक पॉजिटिव न्यूज़ है और इसके ऊपर स्पार्क की रिपोर्ट भी निकल कर आई थी और कहा भी गया था कि अच्छी खबर है, इसलिए टारगेट भी बढ़ाए गए थे उनके द्वारा और जो टारगेट थे वो पच्चीस सौ रुपये तक के दिए गए थे। तो let's see होता क्या है कि यहाँ पर कल कितनी तेज़ी आती है हमको पता चलेगा। बट पिछले एक महीने में दोस्तों DEEPAK nitrite का शेयर भी काफ़ी लुढ़का है आठ परसेंट, और पिछले एक साल में भी अगर आप देखेंगे तो कुछ खास यहाँ पर कंपनी ने रिटर्न्स उस तरीके से डिलीवर नहीं किए। बट ऐसा लगता है कि दोस्तों स्टॉक में एक साइडवेज मूव देखने को मिला और लगातार दोस्तों शेयर ऊपर गया है, जो इसके रेजिस्टेंस थे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट।
उन सबको शेयर ने क्रॉस किया। आप देख सकते हैं जैसे कि ये एक था, दूसरा ये एक था, तीसरा ये एक था, बट उसके बाद हम कह सकते हैं यहाँ पर गिरावट हमको देखने को मिल गई। बट अब वापस से देखिए रिकवरी देखने को मिल रही है। अब देखते क्या होता है। लास्ट छः महीने में तो शेयर एक परसेंट चला है, लेकिन इस खबर के कारण आज आपको पता है देखिए यहाँ पर साफ साफ एक अपमूव देखने को मिला और कल भी अपमूव एक्सटेंड हो सकता है इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि टू वन फाइव फाइव का आज का हाई था, टू वन फोर नाइन पर अगर शेयर ऑलमोस्ट तीन तीस पर ट्रेड करा है तो इसका मतलब ये कि कल एक अच्छा सेशन हमको देखने को मिल सकता है। आखिरी खबर दोस्तों, मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स पे आज दो परसेंट से ज़्यादा शेयर में हमको तेज़ी देखने को मिली है। पिछले एक महीने में मझगांव डॉक ऑलमोस्ट आठ नौ परसेंट टूटा है। अब ये देखिए पिछले छः महीने में पंद्रह परसेंट टूट चुका है, लेकिन अगर आप पिछले एक साल में देखेंगे तो वन एटी परसेंट रिटर्न है। तो मझगांव डॉक की स्टोरी काफ़ी हम कह सकते हैं यूनिक रही है। अपने आप पे देखिए जब चलना चालू किया तो एक तरफा तेज़ी हमको देखने को मिली। अब ज़रूर देखिए तेज़ी पे थोड़ा सा हॉल्ट लगा है, थोड़ी सी रुकावट देखने को मिली है। शेयर का जो बावन हफ्तों का आई है वो ऑलमोस्ट पच्चीस सौ का है, two four nine two to be precise. उसका दोस्तों इसका फिफ्टी टू वीक हाई आपको देखने को मिलेगा और अब करीबन वन एट एट जीरो पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो कह सकते हैं स्टॉक अच्छी खासा यहाँ पर नीचे गिरा है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। बट अभी एक इंपॉर्टेंट खबर निकल कर आई है। खबर क्या है कि दोस्तों कंपनी ने एक लैंड पार्सल लीज पे लिया है ऑलमोस्ट 14.55 एकर्स का from Mumbai port authority for its Mumbai yard. जी हाँ, आज दोस्तों कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है कि एक लॉन्ग टर्म लीज बेसिस पे ये जो पूरा लैंड है वो लिया गया और इसको एक्वायर किया गया है कंपनी के द्वारा। कंपनी ने कहा है कि ऑलमोस्ट 14.55 एकर्स का ये जो लैंड है वो लिया गया है फॉर 29 इयर्स। याद रखिएगा 29 इयर्स, ये ऑलमोस्ट 31 3 2053 तक के लिए जो लैंड है कंपनी द्वारा एक्वायर किया गया है। इस तरीके की खबर जो है वो निकल कर आई है। और ये जो अलॉटमेंट है ये इसका कॉस्ट ऑलमोस्ट 354 करोड़ रुपीज़ हमको देखने को मिला है। तो अच्छा खासा कॉस्ट हमको देखने को मिला है। बट ज़रूर देखिए ये खबर जो है वो आ चुकी है। अब देखते हैं इसका इंपैक्ट कल किस तरीके का देखने को मिलता है पूरे काउंटर के ऊपर। तो फ्रेंड्स इस Video में इतना ही था। होपफुली आपको Video बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.